खबर की बात करेंगे, भारत की अंजू का नया अवतार सामने आया है। अंजू याद होगी आपको, अंजू Wedding Dress में दिखाई दे रही है, मुंह पर मास्क लगा रखा है। इस अवतार के सामने आने के साथ ही अंजू के शादी ना करने का दावा झूठा साबित हो गया।
मॉडल टाउन के अंदर पेशावर मेन चाराट रोड पे इनको एक बैलेटेड प्लाट गिफ्ट के तौर पे दिए तो ये बिल्कुल हमारी बहन फातिमा के नाम पे हमने करवा दिए।
अपने पति और दो बच्चों को छोड़कर अपने फेसबुकिया प्यार से मिलने पाकिस्तान गई भारत की अंजू के नए नए अवतार सामने आ रहे हैं।
ये किसी भी वक्त ना पेशावर विजिट करके इंशाअल्लाह हम इनको प्लाट सिर्फ।
अब अंजू का ये एक वीडियो और सामने आया है, मुंह पर मास्क लगा हुआ आपको नजर आ रहा होगा। News18 Madhya Pradesh Chhattisgarh आपको ये एक्सक्लूसिव तस्वीरें इस वक्त दिखा रहा है। कहा था शादी नहीं की है, दावा झूठा साबित हुआ।
ये जी 10 मरला प्लाट हमने यूनिवर्सिटी मॉडल टाउन के अंदर पेशावर मेन चाराट रोड पे बैलेटेड प्लाट गिफ्ट के तौर पे दिए तो ये बिल्कुल हमारी बहन फातिमा के नाम पे हमने करवा दिए।
वो और nasrullah लगातार ये दावा कर रहे थे कि उन्होंने शादी नहीं की है, निकाह नहीं किया है, निकाह नहीं पढ़वाया गया, निकाह पढ़वाया जाता है। ठीक, हालांकि इससे पहले भी अंजू की कई वीडियो और तस्वीरें सामने आ चुकी हैं, कई बार पोल खोल चुकी है।
ये किसी भी वक्त जो है ना पेशावर विजिट इंशाअल्लाह हम इनको प्लाट सिर्फ।
एक और वीडियो आया था, आपको याद होगा, प्री वेडिंग शूट की तरह ये वीडियो था। कोर्ट रूम से निकाह करते बाहर आते नजर आते हैं, हाथों में हाथ डाले तस्वीरें वायरल हो रही हैं, पर बावजूद इसके अंजू इनकार करती रही।
ये जी 10 मरला प्लाट हमने यूनिवर्सिटी मॉडल टाउन के अंदर पेशावर मेन चाराट रोड पे इनको एक गिफ्ट के तौर पे दिए तो ये बिल्कुल हमारी बहन फातिमा के नाम पे हमने करवा दिए।
अब जो नया वीडियो सामने आया है इसमें वो दुल्हन के लिबास में है। अंजू ने बुर्का तो नहीं पहना है, लेकिन मुंह पर मास्क जरूर लगाया है। बगल में nasrullah है, काले रंग का कुर्ता उसने पहना है। सोशल मीडिया यूजर्स अंजू और nasrullah की इस ड्रेस को खैबर पख्तूनख्वा का पारंपरिक लिबास बता रहे हैं।
ये किसी भी वक्त जो है ना पेशावर विजिट करके इंशाअल्लाह हम इनको प्लाट सिर्फ।
वीडियो और तस्वीरों में नजर आता है कि दोनों स्टेज पर बाकी लोगों के साथ बैठे हैं, उनकी तस्वीरें खींची जा रही हैं। एक तरफ अंजू का बुर्का और nasrullah संग रोमांस करती तस्वीरें सामने आ रही हैं और अंजू अभी भी ये मानने को तैयार नहीं है कि उसने शादी कर लिया, अपना धर्म परिवर्तन करवा लिया।
ये जी 10 मरला प्लाट हमने यूनिवर्सिटी मॉडल टाउन के अंदर पेशावर मेन चाराट रोड पे इनको एक बैलेटेड प्लाट गिफ्ट के तौर पे दिए तो ये हमारी बहन फातिमा के नाम पे हमने करवा दिए।
अंजू का कहना है कि उसने अपना धर्म नहीं बदला है, जबकि मीडिया रिपोर्ट्स कहती हैं कि अंजू पाकिस्तान में nasrullah के संग शादी रचाने के बाद, निकाह करने के बाद फातिमा बन गई हैं। फातिमा बनी अंजू पर पाकिस्तान में लोग प्यार भी लुटा रहे हैं।
ये किसी भी वक्त जो है ना पेशावर विजिट करके इंशाअल्लाह हम इनको प्लाट सिर्फ।
एक पाकिस्तानी बिजनेसमैन ने फातिमा को 50,000 का चेक और एक मकान गिफ्ट किया है। उधर अंजू पर भारत में रह रहे अपने पति अरविंद को धमकाने का आरोप है। अंजू ने फोन पर अरविंद से गाली गलौज तक की है।
10 मरला प्लाट हमने यूनिवर्सिटी मॉडल टाउन के अंदर पेशावर मेन चाराट रोड पे इनको एक बैलेटेड प्लाट गिफ्ट के तौर पे दिए।
अंजू और nasrullah की सोशल मीडिया पर जुगलबंदी लगातार देखने को मिल रही है। शैलेंद्र वांगू हमारे नेशनल एडिटर, वो हमारे साथ जुड़े हुए हैं। शैलेंद्र जी, अंजू की तस्वीरें लगातार सामने आ रही हैं, अंजू के झूठ लगातार सामने आ रहे हैं और इन सब के बीच अंजू पर प्यार लुटाया जाना, इस पूरे घटनाक्रम को आप कैसे देख रहे हैं? जी
और देखिए आशीष, अंजू का सीमा के मामले के बाद पाकिस्तान पहुंचना और उनके पति को इस बात की भनक तक न लगना, कहीं ना कहीं जिस तरह के इंडिकेशंस हैं और लगातार उनको जिस तरह की मदद वहां मिल रही है, हमने पहले देखा था कि एक प्लॉट उनको 10 मरले का मिला था। एक और जो बिजनेसमैन है तुफैल खान, उन्होंने एक और 10 मरले का प्लॉट और उम्रा पैकेज अंजू और nasrullah के लिए अनाउंस किया है और ये भी अश्योर किया है कि उनको नौकरी मिले ताकि उनका समर्थन जो फाइनेंशियल जो है वो जारी रहे और अपना घर बनाने के लिए भी उनको पैसा दिया जाएगा। तो कहीं ना कहीं माना यह जा रहा है कि अंजू जो है वो आईएसआई के हाथों में खेल रही है। ये आईएसआई का पूरा प्लॉट है कि किस तरह से सीमा का बदला लिया जाए और इस तरह से अंजू को फंसाया गया। और हालांकि इसके बारे में मुझे अभी इस बारे में अभी कोई क्लियर इंफॉर्मेशन नहीं है, लेकिन माना यह जा रहा है कि आईएसआई का ही गेम प्लान है कि किस तरह से अंजू को वहां पर लाकर इसको एक बड़ी खबर के तौर पर दिखाया जाए और इसमें पूरा इन्वॉल्वमेंट जो है एजेंसीज का, पाकिस्तानी एजेंसीज का है। लेकिन इसी बीच आपको बता दें कि जो तस्वीर सामने आ रही है अंजू की, जिसमें वो दुल्हन की ड्रेस में है, ये खैबर पख्तूनख्वा के दीर का इलाका है जहां पर ये ट्रेडिशनल ड्रेस मानी जाती है और माना जा रहा है कि अंजू की शादी, अंजू का निकाह हो चुका है और वो फातिमा हो चुकी हैं और nasrullah के साथ उनका निकाह हो चुका है। लेकिन अंजू और nasrullah ये दोनों ही ये बात मानने को तैयार नहीं है। बहुत से मीडिया कर्मी वहां पर पहुंचे उनसे बात करने के लिए, लेकिन आज दिन तक अंजू ने किसी भी मीडिया कर्मी से बात ऑन रिकॉर्ड नहीं की है। फोन पर वो कहती हैं कि मैं जल्द वापस लौटूंगी, लेकिन सीधे तौर पर वो अपनी कहानी किस तरह से पाकिस्तान पहुंची इसको लेकर उन्होंने अब तक खुलासा खुद नहीं किया है। लेकिन इस तरह की वीडियो लगातार सामने आ रहे हैं जहां पर हम देख पा रहे हैं कि पाकिस्तानी बिजनेसमैन हो, पाकिस्तानी रसूख रखने वाले जो लोग हैं वो उनकी भी लगातार मदद कर रहे हैं।
जी, एक और बड़ी अहम बात है शैलेंद्र जी, जिस तरह से चुनावी हॉटकेक भारत में पाकिस्तान है, उसी तरह से पाकिस्तान के लिए हिंदुस्तान के घटनाक्रम है। क्या इसे कोरिलेट करके देखा जा सकता है? और पाकिस्तान की राजनीतिक स्थितियां तो खैर लगातार पूरी दुनिया में सुर्खियां बनी हुई हैं, इसे इस एंगल से भी देखा जाए?
देखिए, बिल्कुल बिल्कुल, देखिए जिस तरह का मामला सीमा हैदर का सामने आया, उसके बाद जो ये सीधे तौर पर अंजू का मामला सामने आया और ये देखा गया कि अंजू की जो तमाम जानकारी है, अंजू के तमाम डॉक्यूमेंट्स, वीजा का फॉर्म, पासपोर्ट डिटेल्स, ये तमाम चीजें लीक की गई हैं पाकिस्तानी साइड से और ये जानबूझ के जताया गया है और बताया गया है कि किस तरह से अंजू जो है पाकिस्तान पहुंची है। हालांकि इस तरह की इंफॉर्मेशन लीकिंग जो होती है वो अलाउड नहीं होता है कि किसी पर्सनल इंफॉर्मेशन आप शेयर करेंगे कि कौन उस देश गया है और किस काम से गया है। तमाम डिटेल्स मीडिया के साथ शेयर की गई पाकिस्तानी मीडिया के साथ, लेकिन अभी तक अंजू और nasrullah की तरफ से कोई औपचारिक स्टेटमेंट ऑन रिकॉर्ड सामने नहीं आया है। लेकिन ये जरूर है कि पाकिस्तानी मीडिया ने जो डॉक्यूमेंट सामने रखे हैं उससे ये साफ है कि उनका निकाह हो चुका है, उनके पास 1 महीने का वीजा है। उसके बाद उनका अगला कदम क्या होगा कि वापस भारत लौटेंगी या नहीं, या फिर उनको वहीं पर सिटीजनशिप दे दी जाएगी, इस बात को लेकर बाद अब चीजें क्लियर नहीं है। लेकिन ये जरूर है कि इस पूरे घटनाक्रम के पीछे आईएसआई का हाथ नजर आता है कि किस तरह से प्लान किया गया कि सीमा के बदले अंजू को पाकिस्तान बुलाकर एक बड़ा सा दिखावा किया जा सके, जो कि हम देख पा रहे हैं खुलेआम पाकिस्तानी मीडिया पर।
जी जी शैलेंद्र जी, एक बात और, अब मैं अपने सवाल को मध्य प्रदेश की तरफ ले जाता हूं। अंजू की जो पूरी हिस्ट्री है, जो उसके पिता हैं, पहले वो क्रिश्चियन बनते हैं, उसके बाद अंजू की शादी, फिर अंजू का पाकिस्तान चले जाना।
हिंदू महासभा ये सवाल उठा रही है कि ये जो पूरा परिवार है, अंजू के पिता के बयान भी बार बार बदले हैं, हिंदू महासभा ये सवाल उठा रही है कि ये पूरा परिवार ही गड़बड़ है, इनकी जांच होनी चाहिए। क्या जो भारतीय जांच एजेंसियां हैं वो खामोश रहते हुए भी इस पूरे घटनाक्रम को एक अलग तरीके से देख रही हैं, जांच के एंगल से देख रही हैं? जी
देखिए, जब इस तरह के मामले सामने आते हैं तो जांच एजेंसियां लगातार इस तरह के, खासतौर से जो एजेंसीज होती हैं, खुफिया एजेंसियां, वो लगातार ऐसे मामलों पर नजर रखती हैं कि क्या कुछ घटनाक्रम हुआ है और भारत की सुरक्षा को देखते हुए तमाम कदम उठाए जाते हैं। लेकिन इस मामले को लेकर अगर हम औपचारिक रूप की बारे में बात करें तो विदेश मंत्रालय से अब से कुछ दिन पहले इस बारे में सवाल पूछा गया था और हालांकि पाकिस्तान के विदेश मंत्रालय ये दावा कर रहा है कि उन्होंने सीमा हैदर को लेकर काउंसलर एक्सेस मांगी है और ये भी उन्होंने कहा है कि अंजू को लेकर भारतीय उच्चायोग जो इस्लामाबाद में है उनकी तरफ से कॉन्टैक्ट नहीं किया गया है। और वहीं भारतीय विदेश मंत्रालय का यह कहना है कि अंजू अपने निजी कारण से, निजी कारणों से वो पाकिस्तान पहुंची है। इस बारे में विदेश मंत्रालय कोई बात नहीं करेगा क्योंकि ये कूटनीति का हिस्सा नहीं है। लेकिन ये जरूर है कि इस पूरे मामले पर भारतीय एजेंसियां जो है नजर बनाई हुई है। अंजू अगला कदम क्या होगा, क्या वापस भारत लौटना चाहती है, इन तमाम पहलुओं पर एजेंसीज नजर बनाए हुए हैं। लेकिन अब इस पूरे मामले को लेकर क्लैरिटी खुद अंजू ने भी अब तक नहीं दी है कि वो किस तरह से पाकिस्तान पहुंची है। हालांकि मीडिया के हवाले से जो खबरें आ रही हैं जिसमें कहा गया कि फेसबुक के जरिए दोस्ती हुई, लेकिन वो वीजा कैसे कैसे उन्होंने अप्लाई किया, कैसे उन्होंने ट्रैवल किया, तमाम चीजें जो है उस पर अब तक पर्दा नहीं उठा।
जी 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 चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद शैलेंद्र जी, बातचीत, जानकारी और विश्लेषण के लिए। शैलेंद्र वांगू साहब हमारे साथ जुड़े हुए थे और व्यापक तरीके से हम इसे समझ रहे थे। अब आपको ग्वालियर से सुशील नजर आ रहे होंगे, सुशील के पास हम आपको लिए चलते हैं। सुशील, अब ये हम विस्तार से चर्चा भी कर रहे थे। दरअसल ये मामला ऐसा हो चला है कि इंटरनेशनली भी इसे अब देखना पड़ रहा है। इन सब के बीच सवाल मेरा आपसे ये कि लगातार अंजू के पिता के बयान बदले हुए हैं, उनकी अपनी भूमिका बड़े संदेह के घेरे में आ रही है। सिक्योरिटी के लिहाज से हम ग्वालियर में हुई किसी भी घटना को नजरअंदाज नहीं कर सकते। इन सब के बीच क्या अपडेट आपके पास सुशील?
<clears throat> बिल्कुल, देखिए, अंजू के पिता की करीब 4 से 5 दिन पहले अंजू से बात हुई थी और उस दौरान उनकी बात यही हुई थी कि अंजू के पिता ने उसे फटकार लगाई थी और उसके बाद ये कह दिया था अंजू से कि तुम अब मेरे लिए मर चुकी है। साथ ही ये भी कहा था कि भारत सरकार से वो गुजारिश करेंगे कि अंजू को अब पाकिस्तान से भारत ना आने दे। और भी उन्होंने अपना गुस्सा जताया था बेटी के ऊपर। और उसके बाद करीब 12 घंटे बाद बेटी का एक मैसेज आया था व्हाट्सएप पे पिता के पास कि आपके लिए मैं मर चुकी हूँ, तो आप मुझे कभी बात मत करना है, फ़ोन मत लगाना। उसके बाद से बताया जा रहा है कि किसी तरह की कोई चर्चा या मैसेज आदान प्रदान किसी तरह का नहीं हुआ है। जो सवाल आपने उठाया है सुरक्षा का, तो निश्चित तौर पर अंजू के पिता गया प्रसाद भिंड जिले के रहने वाले हैं मूलतः, और वो दलित समाज से थे, लेकिन करीब 30 से 32 साल पहले उन्होंने धर्म परिवर्तन करके ईसाई धर्म कबूल कर लिया था और वो टेकनपुर में ही रह रहे थे। टेकनपुर, आपको बता दें कि टेकनपुर के पास बोना गांव में जहां वो रहते हैं, टेकनपुर में बीएसएफ की अकादमी है, वो भी देश की सुरक्षा से जुड़ी हुई बड़ी अकादमी है जहां बीएसएफ की ट्रेनिंग होती है। तमाम टीएसयू सहित कई वहां यूनिट्स है बीएसएफ की और पूरा बड़ा ट्रेनिंग सेंटर है। गया प्रसाद के पिता भी बताया जा रहा है कि बीएसएफ में ही काम करते थे। तो निश्चित तौर पर कहीं ना कहीं अब अंजू चूंकि पाकिस्तान जा चुकी है, 20 अगस्त तक उसका वहां रहने का वीज़ा है, तो अधिकृत तौर पर तो अभी किसी तरह की इंटेलिजेंस एजेंसियों ने एक्शन नहीं लिया है।
हाँ हाँ जी
लेकिन ये बात आपको बता दें कि इंटेलिजेंस एजेंसियों की नज़रें न सिर्फ अंजू के पिता बल्कि उनके रिश्तेदारों सभी पर इंटेलिजेंस एजेंसियों की नज़रें हैं और लगातार निगरानी इन पर की जा रही है कि किस तरह से अंजू के जो हालात है, यानी 20 अगस्त के बाद देखा जा सकता है कि क्या हालात बनेंगे, तो उसके बाद इंटेलिजेंस एजेंसियां अपनी एक्शन दिखा सकती है।
जी बिल्कुल
लेकिन ये नहीं कहा जा सकता कि किसी तरह की कोई खैर खबर नहीं है भारतीय सुरक्षा एजेंसियों को।
जी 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 जी। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद सुशील आपका इस तमाम जानकारी के लिए। सहयोगी सुशील विस्तार से जानकारी दे रहे थे।